डियर स्टूडेंट, जैसा कि हमने पिछले वीडियो लेक्चर में बताया था कि जो घूर्णन स्पेक्ट्रा के लिए ऊर्जा होती है वो बहुत कम होती है और उसका मान point zero zero five electron volt से भी कम होता है। इसी प्रकार यदि हम कंपन घूर्णन स्पेक्ट्रा की बात करें तो कंपन घूर्णन स्पेक्ट्रा में अणु की कंपन ऊर्जा घूर्णन ऊर्जा से अधिक होती है, अर्थात इसका मान जो होता है वो पॉइंट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, जो कि अणु को एक ही इलेक्ट्रॉनीय स्तर में स्थित कंपन ऊर्जा स्तरों में संक्रमण के लिए पर्याप्त होती है। चूँकि कंपन स्तरों में संक्रमण के साथ साथ घूर्णन संक्रमण भी होते हैं, अतः कंपन स्पेक्ट्रम कभी भी शुद्ध नहीं होते। अर्थात कंपन ऊर्जा स्तरों में संक्रमण हेतु जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है वह ऊर्जा स्तर अवरक्त क्षेत्र में अवशोषित होते हैं। अतः इसे कंपन घूर्णन स्पेक्ट्रोस्कोपी या अवरक्त स्पेक्ट्रोस्कोपी भी कहते हैं। और इसके लिए जो चयन नियम है, क्योंकि हमने इसको वी द्वारा, इसको तरंग क्वांटम संख्या को वी द्वारा व्यक्त किया है, तो इसके लिए जो चयन नियम है वो है delta V is equal to plus minus one तथा delta J is equal to plus minus one. इसी प्रकार यदि हम इलेक्ट्रॉनीय संक्रमण की के लिए देखें तो इलेक्ट्रॉनीय संक्रमण में अणु को लगभग पाँच से दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इन इलेक्ट्रॉनीय स्तर में संक्रमणों के साथ साथ घूर्णन व कंपन स्तरों में भी संक्रमण हो, हो जाता है। इसलिए इलेक्ट्रॉनीय स्पेक्ट्रा एक जटिल स्पेक्ट्रम देते हैं। ये स्पेक्ट्रम विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के पराबैंगनी या दृश्य क्षेत्रों में बनते हैं, इसलिए इन्हें इस इसलिए इन्हें यूवी एवं विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी भी कहते हैं। और इसके लिए जो चयन नियम है वो चयन नियम होगा delta N is equal to plus minus one, delta V is equal to plus minus one तथा delta J is equal to plus minus one.
इस प्रकार यदि हम देखें तो इलेक्ट्रॉनीय स्पेक्ट्रा में हमारे तीनों ही जो ऊर्जाएँ वो समाहित रहती हैं, इसलिए इसके चेन नियम में भी हमारे जो delta V is equal to plus minus one जो कि घूर्णन के लिए था और कंपन के लिए था, और delta J is equal to plus minus one जो कि घूर्णन के लिए था, जबकि संक इलेक्ट्रॉनिक संक्रमण के लिए delta N is equal to plus minus one होता है। अब यहाँ पे हम डिग्री ऑफ फ्रीडम या स्वतंत्रता की कोटि की व्याख्या करेंगे। तो किसी भी अणु की संपूर्ण स्थिति निर्धारित करने के लिए जो आवश्यक स्वतंत्रता की राशियाँ या निर्देशांकों की संख्या होती है उसे उस कण की स्वतंत्रता की कोटि कहा जाता है। यानी किसी कोटि, किसी अणु की व्याख्या करने के लिए हमें जितने चरों की आवश्यकता होगी वही चर उसके स्वतंत्रता की कोटि कहलाएंगे। एक परमाणु अणुओं में स्वतंत्रता की कोटि का, का मान तीन होता है, क्योंकि ऐसे अणुओं में केवल स्थानांतरण ऊर्जा ही पाई जाती है, जो कि तीनों अक्षों यानी एक्स वाई जेड अक्षों पर तीनों अक्षों के स्थानांतरण गति के कारण उत्पन्न होती है। यदि अणु में एक से अधिक परमाणु हों तो उनकी स्थानांतरण गति के अलावा घूर्णन गति एवं कंपन गतियां भी होती हैं, जिससे उनकी स्वतंत्रता की कोटियों की संख्या बढ़ जाती है। यदि किसी अणु में दो परमाणु हैं तो इसमें तीन स्थानांतरण गतियां होंगी। यदि किसी द्विपरमाणु अणु, अणु रेखीय है तो वह किसी भी एक अक्ष पर स्थित होकर दो अन्य अक्षों में घूर्णन कर सकते हैं, अर्थात घूर्णन गति के कारण, कारण कोटियों की संख्या दो होगी। इसके अतिरिक्त एक द्विपरमाणु अणु में दो नाभिकों के मध्य एक इलेक्ट्रॉन युग्म होता है, जो एक स्प्रिंग, स्प्रिंग की भांति व्यवहार करता है, अतः इसकी एक कंपन गति भी होगी। इस प्रकार हम देखते हैं कि एक द्विपरमाणु अणु की कुछ कुल छह स्वतंत्रता की कोटियां होंगी, जिसमें से तीन स्थानांतरण के कारण, दो घूर्णन के गति के कारण और एक कंपन गति के कारण होती है।
यदि हम ये कहें सामान्य भाषा में कि यदि किसी अणु में कैपिटल एन परमाणु हैं तो उसमें स्वतंत्रता की जो कोटियों की संख्या होगी वो कितनी होगी? थ्री एन होगी। और इन थ्री एन कोटियों का भी हम तीनों गतियों में, जो कि हमारी स्थानांतरण गति, घूर्णन गति और कंपन गति है, उनमें इनको हम डिवाइड कर सकते हैं। तो मैं ये कहूँ कि यदि अणु रेखीय है तो उसमें स्थानांतरण के कारण जो स्वतंत्रता की कोटियों की संख्या वो कितनी होगी? तीन होगी। और घूर्णन गति के कारण कोटियों की संख्या कितनी होगी? दो। अतः कंपन गति के कारण स्वतंत्रता की कोटियाँ, क्योंकि तीन तो हमारी स्थानांतरण के कारण और दो हमारी किसके? घूर्णन गति के कारण। तो अब हमारी कुल कोटियों की संख्या जो थ्री एन थी उसमें से कंपन गति की हम निकाल सकते हैं और कंपन गति के कारण जो स्वतंत्रता की कोटियाँ होंगी वो होंगी थ्री एन माइनस फाइव। कब? जबकि अणु हमारा क्या, क्या हो? रेखीय हो। यदि अणु अरेखीय बहुपरमाणु, अरेखीय परमाणु हो तो उसमें तीन अक्षों के प्रति घूर्णन कर सकता है। इससे कोटियों की संख्या भी हमारा अलग प्रकार से होगी। तो जैसे कि हम बताएँ कि स्थानांतरण के कारण तो कुल कोटियों की संख्या कितनी होगी हमारी? थ्री। घूर्णन गति के कारण कोटियों की संख्या कितनी हो जाएगी हमारी? तीन। क्योंकि मैं ऊपर बता चुका हूँ कि यदि अणु हमारा अरेखीय है तो तीनों अक्षों के प्रति घूर्णन कर सकते हैं। तो अब हमारी कुल कोटियों की जो कंपन गति के कारण जो कोटियों की संख्या वो कितनी हो जाएगी? तीन तो हमारी किसके कारण? स्थानांतरण के कारण, तीन घूर्णन गति के कारण। तो रिमेनिंग कितनी बची हमारी कुल कोटियों की संख्या जो थ्री एन थी उनमें से थ्री एन माइनस सिक्स। तो कंपन गति के कारण कोटियों की संख्या हमारे कितनी होगी? थ्री एन माइनस सिक्स होंगी। इससे जो हमारे कोटियाँ ज्ञात करने का एक तरह से एक जो नियम है उसके आधार पर हम helium, hydrogen, H C L, H two O, C O two, C two H two, C six H six आदि किसी भी हमारे जो परमाणु है उसकी स्वतंत्रता की कोटियों का परिकलन हम कर सकते हैं।